नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द क्रिप्टो बिज पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, जो सबसे बड़ी अपडेट है क्रिप्टो मार्केट में आज, उसके बारे में मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं। जो सबसे बड़ी घटना हुई है कि बिटकॉइन ने पचास हज़ार डॉलर के बैरियर को जो है ब्रेक कर दिया कल के दिन में, और अभी एक्सपर्ट का कहना है कि फिफ्टी अपने ATH की तरफ जाने के लिए तैयार हो चुका है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि बिटकॉइन का जो इस टाइम पे करंट प्राइस चल रहा है फोर्टी नाइन नाइन फिफ्टी, यानी कि ये अपने जो फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का मार्क था कल, उसको इसने ब्रेक किया fifty point fifty thousand four hundred dollar तक का कल का बिटकॉइन का लेटेस्ट प्राइस था। अभी आप लोग देख सकते हैं कि उसके वॉल्यूम में लगभग 58% की ग्रोथ है, मार्केट कैप में 3.73% की ग्रोथ हुई है उसके टोटल वॉल्यूम के हिसाब से, और टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई जो मार्केट में बची है अभी ये भी देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पे आप लोग ये देख सकते हैं कि one lakh ninety six thousand के वन करोड़ नाइन्टी सिक्स लाख के अराउंड जो है सर्कुलेटिंग सप्लाई मार्केट में पड़ी हुई है। मैक्सिमम सप्लाई जो होनी है टू करोड़ टेन लाख होनी है। फुल्ली डिल्यूटेड मार्केट कैप यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे सबसे बड़ी अपडेट जो है कि बिटकॉइन ने फिफ्टी थाउजेंड के मार्क को तोड़ दिया है। ये कल पूरे क्रिप्टो मार्केट की सबसे बड़ी न्यूज़ थी और काफ़ी टाइम से जो क्रिप्टो कम्युनिटी के लोग इंतजार कर रहे थे बिटकॉइन जो है फिर से अपने पीक में कब आएगा कब आएगा, तो बिटकॉइन जो है अब अपने पुराने रंग में वा-, वापस आ चुका है। और बुल रन जैसे ही नज़दीक आ रहा, हाल्विंग जो है आठ अप्रैल को होनी है, वो जैसे जैसे उसका टाइम नज़दीक आ रहा है बिटकॉइन, बिटकॉइन के प्राइस में जो है ग्रेथ ग्रोथ देखने के लिए लगातार मिल रही है। और यही है कि लोगों का काफ़ी सारे क्रिप्टो एक्सपर्ट जो इसके बारे में कहते हैं, जैसे ग्रे स्केल के ओनर्स और ब्लैक रॉक वाले, वो लोग कहते हैं कि बिटकॉइन जो है अपने ATH को हाल्विंग के थोड़ा सा आगे पीछे, यानी कि एक महीना आगे या एक महीना पीछे वो अपने ATH के आसपास पहुंच जाएगा। तो एक ये बहुत बड़ी न्यूज है और पूरी क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए बहुत बधाई है। अगर आप क्रिप्टो के ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं, आप दिल से क्रिप्टो करते हैं, तो ये आप लोगों के लिए भी एक बहुत बड़ी गुड न्यूज है कि बिटकॉइन अपने पुराने रंग में आ गया। क्योंकि बिटकॉइन जब एक बार चलता है तो बाकी के सारे टोकन्स भी पीछे पीछे उसके साथ में चल निकलते हैं। तो ये रही बिटकॉइन की बात। और बिटकॉइन को बहुत जल्दी आप लोग देख पाएंगे कि अपने ATH को भी क्रॉस कर जाएगा। और ATH को एक बार जब क्रॉस करेगा तो आप एक समझ सकते हैं कि उस टाइम पे जो मार्केट में अल्ट कॉइन्स हैं या मीम कॉइन्स हैं, उनके, उनका क्या माहौल होगा और उनके प्राइस में क्या ग्रोथ देखने को मिल सकती है आप लोगों को। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, सारी अपडेट है। बिटकॉइन बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है। और अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं हम लोग दोस्तों मैंगो मैन इंटेलिजेंट टोकन के ऊपर, एम एम यानी कि MMIT।
इसका भी प्राइस आप देख पा रहे होंगे कि mmit का प्राइस जो है ग्रोथ कर रहा है, ऑलमोस्ट 4.11% का जो ग्रोथ है पिछले 24 आवर्स में है। और सर्कुलेटिंग सप्लाई तो अभी तक उतनी ही शो कर रही है, कुछ भी अपडेट हुई नहीं है फिलहाल के लिए। मार्केट कैप 4.11% के ग्रोथ पे है। वॉल्यूम जो है पिछले 24 आवर में 84% का वॉल्यूम बढ़ा है, यानी वॉल्यूम जो है ऑलमोस्ट डबल हुआ है पिछले 24 आवर्स में। और प्राइस आप लोग इसका देख सकते हैं, यहाँ के प्राइस जो है 612423 के अराउंड चल रहा है। अभी थोड़ी सी हम लोग बात कर लेते हैं कि जो टॉप ट्रेंडिंग कल के मार्केट में जब बिटकॉइन ने उछाल मारी तो काफ़ी सारे ऐसे टोकन थे जो बहुत तेजी से ऊपर की तरफ गए। तो उसमें से देख लेते हैं कौन से ऐसे अल्ट कॉइन है या मीम कॉइन है जो जिन्होंने मार्केट को कल डोमिनेट किया अदर देन बिटकॉइन। तो देख सकते हैं गेनर्स और लूजर्स में एक बार हम लोग थोड़ा सा गेनर और लूजर्स की लिस्ट देख लेते हैं। गेनर्स में हम बीम जो है नंबर वन चल रहा है, ऑडी जो कि बिटकॉइन ऑर्डिनल्स का टोकन है वो भी चल रहा है सेवेंटी फोर्टीन परसेंट ग्रोथ पे, सही ग्रोथ पे चल रहा है। सही ग्रोथ पे क्यों चल रहा है इसके बारे में मैं आगे आप लोगों को वीडियो में बताता हूँ कि इसके लिए इसके रिगार्डिंग क्या न्यूज है। उसके अलावा सैट्स है, Genesis, Helium, Optimism, Lido, Solana, Arbitrum और आकाश नेटवर्क यानी कि एकेटी, सारे टोकन जो है टॉप हंड्रेड के ग्रोथ में चल रहे हैं। और उसके अलावा टॉप लूजर्स में सबसे आप लोग देख सकते हैं कस्पा है, फ्लेयर है, इम्यूटेबल है। ये चार टोकन जो है ये सबसे ज़्यादा लूज में गेन लॉस में चल रहे हैं, क्योंकि मार्केट कल मोस्टली ग्रीन है। बिटकॉइन की रैली के बाद बिट मार्केट मोस्टली ग्रीन है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि bitcoin, catfish, heroes of Mavia, Jupiter भी ग्रीन आपको दिख रहा है। ऑलमोस्ट सारे टोकन ग्रीन चल रहे हैं कल से, ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। और परपेचुअल मोशन मशीन, ये एक नया टोकन लॉन्च हुआ था, मैंने कल की वीडियो में भी आपको बताया था कि ये लगभग 300% के ग्रोथ पे चल रहा है अपने लॉन्चिंग प्राइस से। और थोड़ी सी हम लोग बात कर लेते हैं कि न्यूज क्या है क्रिप्टो मार्केट में। तो सबसे पहले मैंने अभी आपको बताया कि सुई टोकन जो था वो उसने अपने ATH को ब्रेक कर दिया कल के दिन में। क्यों ब्रेक किया? क्योंकि फॉलोइंग ब्लॉकचेन एकेडमी कोलैबोरेशन, उसमें हुआ क्या, The Sui token has surged to an all-time high price after the revelation of the project's partnership with American University of Sharjah in the United Arab Emirates to establish the AUS Sui Blockchain Academy. अब देखिए अमेरिकन यूनिवर्सिटी शारजा में जो है उसके साथ सुई ब्लॉकचेन का पार्टनरशिप हुआ है और ये एक यूनिवर्सिटी वहाँ पे इस्टेब्लिश करने ब्लॉकचेन की एकेडमी बना रहे हैं। तो ये न्यूज जैसे ही मार्केट में आई तो सुई टोकन को बूम मिला और उसने अपने कल ATH को ब्रेक करके नया ATH क्रिएट कर दिया है।
Sui is the native token of the Sui blockchain, a layer one blockchain network and smart contract platform that striving to make digital assets ownership private and secure accessibility. The Aussie Sui, Sui Blockchain Academy क्या है? According to the press release published by regional media outlets were on Monday, the Sui Blockchain Academy is situated within the multidisciplinary Center of Entrepreneurship, Innovation and Sustainable Development. ये यूनिवर्सिटी जो है यूएई में सेटअप हो रही है शारजाह में, और ये सुई के साथ पार्टनरशिप के साथ ब्लॉकचेन के ऊपर डेवलप हो रही है, जहां इसके बारे में अब इंफॉर्मेशन, एजुकेशन, इनिशिएटिव सारी चीज़ें वहां पे चलाई जाएंगी। तो ये एक अपडेट बड़ी थी, इसी के लिए सुई के प्राइस में जो है कल आप लोगों को ग्रोथ देखने के लिए मिला। और आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं सुई का, सुई ने अपने ATH को कल ब्रेक करके नया ATH जनरेट कर दिया। उसके अलावा एक नई अपडेट है कि Philippines to move forward with the CBDC without blockchain. Philip जैसे कि सेंट्रल बैंक, आपको भी पता है कि भारत सरकार भी सीबीडीसी के ऊपर बहुत तेजी से काम कर रही है और सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी भी बहुत जल्दी भारत में भी देखने को मिल जाएगी आप लोगों को। तो उसी की कड़ी में फिलीपींस की गवर्नमेंट ने भी अपना एक स्टेप आगे लिया। The Philippines central bank has confirm it has no plans to issue retail version of central bank digital currency but that it has definite definite plans to introduce a wholesale level CBDC without using blockchain as the underlying technology, avoiding retail level bank run risk. इनका क्या कहना है कि अभी तक इन्होंने इस चीज को डिसमिस किया है कि despite this move the bank does not intend to utilize blockchain और digital ledger technology which are fundamental to many virtual assets. इन्होंने फिलहाल ब्लॉकचेन के इस्तेमाल को डिनाई किया है, विदाउट ब्लॉकचेन ये अपने सीबीडीसी के जो इनका प्लेटफॉर्म है उसको ये लोग फॉरवर्ड कर रहे हैं, उसको ओपन कर रहे हैं और सीबीडीसी को अपने लोग जो है लॉन्च कर रहे हैं without blockchain introduction of blockchain. इनका कहना है कि बहुत सारे सेंट्रल बैंकों ने ब्लॉकचेन को यूज भी किया, other central banks have tried blockchain but it didn't go well. इनका ये कहना है कि बहुत सारे बैंकों ने ब्लॉकचेन को ट्राई किया लेकिन ये सक्सेस नहीं हुआ या उसका अच्छा रिजल्ट देखने के लिए नहीं मिला। तो ये फिलीपींस की गवर्नमेंट का अपना नजरिया है, उन्होंने इसके ऊपर अपना डिसीजन जो है दे दिया है। उसके अलावा एक सबसे बड़ी अपडेट है कि बाइनेंस के जो एक्स सीईओ थे सीजेड चेंग जाओ, उनके ऊपर जो यूएस में केस चल रहा है उस पर जो फैसला सुरक्षित किया था यूएस की गवर्नमेंट ने, उन्होंने उस फैसले की डेट को अभी पोस्टपोन करके अप्रैल एंड ऑफ अप्रैल में कर दिया है। अभी तक वो फैसला फेब में आना था। The criminal sentence for the founder and former CEO of Binance Changpeng Zhao has been pushed back to April 30. According to a Feb 12 notice filed in the Seattle Federal Court, Zhao sentencing hearing, which will hand down a verdict on money laundering charges, where he is expected to face a minimum sentence of 18 months in prison. Zhao remains free on 175 million bond residing in the United States on December 29. Zhao को जो इसके पहले सजा हुई थी तो उन्होंने 175 डॉलर मिलियन के बॉन्ड को भरा था और उसके अगेंस्ट में वो यूएस में रह रहे हैं फ्रीली। सौ भी बार्ड फ्रॉम, और लेकिन उनके ऊपर जो था बाहर की कंट्रीज में जाना, यूएस छोड़ के जाने का पूरा तो था बैन था कि आप यूएस छोड़ के नहीं जा सकते। उन्होंने बीच में रिक्वेस्ट भी किया था कि मुझे दुबई जाना है, हांगकांग जाना है, लेकिन यूएस कोर्ट ने इसको डिनाई कर दिया था। तो इनका जो तो पिछले हफ्ते ही कोर्ट ने कहा था कि फैसला जो है वो सुरक्षित कर लिया गया है, लेकिन अभी कोर्ट ने कहा है कि फैसला सुरक्षित है लेकिन इसको हम सुनाएंगे वो अप्रैल महीने के लास्ट में। तो दोस्तों ये इंफॉर्मेशन थी, अपडेट थी क्रिप्टो मार्केट के ऊपर। पिछले 24 घंटे में क्या अपडेट हुई है आप लोग नज़र बना के रखिए, क्योंकि बिटकॉइन जो है बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहा है और बिटकॉइन जब ऊपर जाएगा तो पूरा मार्केट उसी डायरेक्शन में जाता है। और अगर आपने अपनी पोजीशन ले रखी है शॉर्ट और लॉन्ग की, तो आप उस पर बहुत ध्यान से नज़र बनाए रखिए, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट है, यहाँ पे होने को कुछ भी हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ किसी भी चीज़ की हैं। अगर बिटकॉइन यहाँ से ऊपर काफ़ी ऊपर जा रहा है और अगर आपने शॉर्ट लेके रखा है तो अभी आपके लिक्विडेट होने के चांसेस हैं। अगर आपने यहाँ से लॉन्ग करके रखा है, बिटकॉइन डाउन चला गया तो भी आपके लिक्विडेट होने के चांसेस हैं, क्योंकि you not even बिटकॉइन, जो अलग अलग क्रिप्टो करेंसी हैं वो भी इसके ऊपर काफ़ी असर डालती हैं। जैसे कि रिपल के लिए भी अभी बीच में खबर चल रही है, रिपल के बारे में भी काफ़ी सारी अपडेट आ रही है रिगार्डिंग ईटीएफ और उसके अलग अलग प्रोजेक्ट में यूटिलाइजेशन को लेकर। तो बहुत जल्दी हो सकता है रिपल में भी आपको देखने के लिए ग्रोथ अच्छी खासी मिल सकती है। बिटकॉइन और इथेरियम तो ऑलरेडी मार्केट को डोमिनेट करते ही हैं, मार्केट पे इनका जो है होल्ड है। लेकिन जो छोटे छोटे अल्ट कॉइन है वो भी, उसमें भी अगर आप कहीं पे शॉर्ट लॉन्ग करते हैं, फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं, तो आप उस पर नज़र जरूर बना के रखिए, क्योंकि मार्केट जो है काफ़ी वोलेटाइल है। जब ये ऊपर नीचे होता है प्राइस तो लिक्विडेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप लोग सेफली ट्रेडिंग कीजिए। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे किसी और न्यूज़ के साथ, किसी और दूसरे वीडियो के माध्यम से। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।